दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Manta Network के बारे में। Manta Network Binance के Lauchpool के ऊपर लॉन्च होने वाला एक न्यू प्रोजेक्ट है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Binance के Lauchpool के ऊपर आपने किस तरीके से अपना BNB स्टेक करके Manta token अर्न करना है और लॉन्च होने के बाद उसको किस तरीके से आप सेल करके अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है ताकि कोई भी पार्ट आपसे स्किप ना हो। अगर आप चैनल पे न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो सबसे पहले आपने अपने Binance की ऐप को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास Binance ऐप नहीं है, अभी तक आपने इसके ऊपर अकाउंट नहीं क्रिएट किया हुआ है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं इसका लिंक आपको दे दूंगा। आपने लिंक पे क्लिक करके सिंपली इसके ऊपर अकाउंट क्रिएट कर लेना है और प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि मेरा अकाउंट वेरीफाइड है। आपने भी इस तरीके से अपनी KYC सबमिट करनी है और उसके बाद आपका अकाउंट भी यहाँ पे वेरीफाइड हो जाएगा। आप भी फिर इसके सारे फीचर्स इस्तेमाल कर सकेंगे। यहाँ पे हमें होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्च पैड का ऑप्शन नज़र आ रहा है। अगर आपको यहाँ पे लॉन्च पैड का ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा है तो आपने यहाँ पे मोर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। मोर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद इसको हम थोड़ा स्क्रॉल डाउन कर, करते हैं। आपने जो है वो यहाँ पे अर्न के सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अर्न का सेक्शन अवेलेबल है, उसके अंदर आपको लॉन्च पैड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। लॉन्च पैड के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि हमें नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, एक लॉन्च पैड और एक Lauchpool। और यहाँ पे जो हमारा Manta Network है वो Lauchpool के ऊपर इस टाइम उसकी फार्मिंग जो है वो स्टार्ट है। तो हम सिंपली Lauchpool के ऊपर आ जाते हैं। Lauchpool के ऊपर आने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि Manta Network की फार्मिंग यहाँ पे स्टार्ट है और इसका जो पूल है वो BNB और FDUSD के अंदर अवेलेबल है। अगर FDUSD की बात करें तो इस टाइम 1 बिलियन FDUSD जो स्टेक हो चुका है Manta की फार्मिंग के लिए और यहाँ पे 14 मिलियन BNB यहाँ पे स्टेक हो गया है फार्मिंग के लिए। मैंने भी यहाँ पे अपना BNB मेरे पास कुछ अवेलेबल था तो मैंने यहाँ पे उसको स्टेक किया है। अगर मैं BNB के पूल के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे स्टेक का ऑप्शन नज़र आएगा BNB के अंदर। और अगर आपके पास FDUSD है तो आप FDUSD को स्टेक कर सकते हैं। दोनों का तरीकाकार सेम है। यहाँ पे अगर मैं दिखाऊंगा तो मुझे क्लेम का ऑप्शन नज़र आ रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी BNB यहाँ पे स्टेक किए हुए थे। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्लेम के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे मेरी एक कंप्लेंट जो मैंने क्लेम किए वो टोकन मेरे यहाँ पे क्रेडिट हो गए हैं और मेरे अकाउंट के अंदर इस टाइम आ गए हैं। आपने इसके अंदर किस तरीके से स्टेकिंग करनी है, सबसे पहले हम प्रोजेक्ट की इन्फो के ऊपर चले जाएंगे। यहाँ पे इन्फो के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक इनकी जो हाईलाइट दी गई है the modular layer two ZK applications, ये इसकी यानी कि आप कह सकते हैं Manta Network की हेडलाइन है कि ये किस तरीके से काम करता है। यहाँ पे इनकी website, white paper, Manta research report, detail rules और Lauchpool ट्यूटोरियल अवेलेबल है। और उसके बाद मैं इसको अगर स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे हमें BNB का पेयर नज़र आता है, यानी कि अगर आपके पास BNB अवेलेबल है तो आपने सिंपली इस सेक्शन के ऊपर आ जाना है। यहाँ पे आपको डिटेल्स देखने को मिलेगी कि टोटल रिवार्ड पूल कितना है, यानी कि कितने Manta टोकन यहाँ पे हमें BNB के पूल के अंदर देखने को मिलेंगे और हर घंटे के अंदर कितने रिलीज हो रहे हैं। और अगर इसकी टाइमिंग की बात करें तो अभी भी टाइमिंग इसकी एक दिन और चौदह घंटे अवेलेबल है और दो दिन इसकी फार्मिंग होनी थी, यानी कि इसमें से कुछ घंटे गुजर गए हैं और अभी एक दिन और चौदह घंटे अभी भी इसमें बाकी हैं, यानी कि अभी भी आप इसके अंदर अपनी स्टेकिंग कर सकते हैं। तो वापस हम अपने पूल के अंदर आ जाते हैं। पूल के अंदर आने के बाद हमारे पास BNB अवेलेबल है, तो हमने सिंपली स्टेक के ऊपर क्लिक कर देना है। स्टेक के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मेरा BNB जो है वो, वो इस टाइम ऑलमोस्ट ज़ीरो नज़र आ रहा है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर स्टेक किया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको रिडीम कर लेता हूँ। रिडीम करने का भी आपको तरीका पता चल जाएगा कि रिडीम किस तरीके से करते हैं। रिडीम के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे सिंपली मैक्स में इसको कर देता हूँ। मैक्स करने के बाद अगर मैंने रिडीम के ऊपर क्लिक किया तो आप देखेंगे मेरा जो BNB था यहाँ से रिडीम हो गया। तो इसको मैं दोबारा स्टेक कर लेता हूँ। स्टेक के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं मैक्स के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद सिंपली स्टेक के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया, तो जो मेरा BNB टोकन था वो यहाँ पे स्टेक हो गया। अगर मैं दोबारा यहाँ पे स्टेक के ऊपर क्लिक करूँ तो आप देखें यहाँ मेरे पास ज़ीरो BNB अवेलेबल है, यानी कि जो मेरी अमाउंट थी यहाँ पे Manta के पूल के अंदर, BNB पूल के अंदर स्टेक हो गई है। तो ये इसकी फार्मिंग होती रहेगी जब तक इसका टाइम है। एक दिन और चौदह घंटे मेरी फार्मिंग होगी। जो रिसेंटली ओवर्स गुजरे हैं उसके अंदर मुझे zero point zero nine Manta token यहाँ पे देखने को मिले हैं। अगर मैं इसको वापस आते हैं यहाँ पे तो आपके पास भी अगर BNB अवेलेबल है तो आप यहाँ पे इसको स्टेक कर सकते हैं। अगर मैं स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शाही नेटवर्क का था, उसका भी मैंने आपको बताया था किस तरीके से आपने स्टेकिंग करनी है। तो काफ़ी सारे लोगों ने मेरे से इसमें स्टेकिंग की थी। उसके बाद AI के अंदर हमने स्टेकिंग की, उसके बाद हमने NFP के अंदर स्टेकिंग की, उसके बाद AS के अंदर हमने स्टेकिंग की। अगर इन सब के हम प्रॉफिट की बात करें तो मैं यहाँ पे अपना वॉलेट ओपन कर लेता हूँ। वॉलेट ओपन करने के बाद हम स्पोर्ट के अंदर आ जाते हैं। स्पोर्ट के अंदर आने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे मुझे एस टोकन, AI, NFP और शाही, ये जो चारों मुझे टोकन है ये मुझे बिल्कुल ऑलमोस्ट फ्री मिले हैं और जो मैंने यहाँ से लॉन्च पूल से अर्न किए हैं। तो इन सब का अर्न करने का मकसद क्या है कि आपके पास एक तो फ्री में टोकन्स आ जाते हैं, इन टोकन्स को आप होल्ड कर सकते हैं क्योंकि हमारी इन्वेस्टमेंट बहुत कम होती है तो हम इनको होल्ड कर लेते हैं। अगर आपकी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है तो आप इसको कैश यहाँ से इसको सेल कर सकते हैं और अपना प्रॉफिट यहाँ से बुक कर सकते हैं। जैसे मेरा पास तो एक BNB भी कंप्लीट नहीं था, zero point three BNB, तो मैंने zero point three BNB यहाँ पे स्टेक किया तो उसके लिए मुझे बदले में ये टोकन्स मिले हैं। अगर यहाँ पे मैं शाही नेटवर्क का बताऊँगा तो इसकी लॉन्चिंग प्राइस बहुत कम थी और मुझे 1.1 शाही टोकन देखने को मिला था। यहाँ पे अगर मैं होम स्क्रीन के ऊपर आके न्यू लिस्टिंग के ऊपर आऊँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसका प्राइस आज के दिन के अंदर 29% अप गया और इसका लॉन्चिंग प्राइस जो था वो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 0.02 डॉलर था और उसके बाद भी ये तकरीबन 0.8 के ऊपर यहाँ पे ट्रेड होता रहा और अभी इसकी आज के दिन में प्राइस जो चौबीस परसेंट अप गई है। आपको ऐसे टोकन्स फ्री मिलते हैं, आप इनको होल्ड कर सकते हैं। हो सकता है कि आने वाले टाइम में किसी टोकन की प्राइस बहुत ज़्यादा अप चली जाए। ऐसे ही अगर मैं एक और टोकन आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, टिया टोकन, वो भी ऐसे ही लॉन्च पूल के अंदर आया था और उसकी प्राइस बाद में बहुत ज़्यादा ऊपर चली गई। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये टिया टोकन है, इसकी प्राइस इस टाइम ऑलमोस्ट उन्नीस डॉलर चल रही है। ये भी नियरली एक डॉलर ही लिस्ट हुआ था। तो अगर किसी ने यहाँ से फार्मिंग करके, यानी कि अगर उसकी इन्वेस्टमेंट बहुत थोड़ी भी थी तो उसने फार्मिंग करके यहाँ से इसको होल्ड कर लिया होगा और आज उसके पास उन्नीस डॉलर का प्रॉफिट यहाँ से वो बुक कर सकता है। जिसके बाद जितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होगी, आपने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी नहीं है, बस आपके पास वॉलेट में मौजूद होनी चाहिए। जो मैंने बी एन बी यहाँ पे स्टेक किया है उसको किसी भी टाइम में यहाँ से रिडीम कर सकता हूँ। और लेकिन वैसे भी एक दिन बाकी है तो एक दिन के अंदर ऑटोमेटिकली मेरा जो बी एन बी वो भी मेरे वॉलेट के अंदर वापस आ जाएगा और जो मुझे उसके बदले में रिवार्ड मिलेगा मेंटा टोकन का वो भी मेरे वॉलेट के अंदर आ जाएगा। तो उसको अगर मैं चाहूँ तो फौरी तौर पर सेल भी कर सकता हूँ और अगर चाहूँ तो मैं उसको होल्ड कर सकता हूँ कि आने वाले टाइम में अगर मेंटा टोकन की प्राइस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होती है तो मुझे उसके ऊपर ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो बहुत ही सिंपल प्रोसीजर था। उम्मीद करता हूँ आप सबको तरीकाकार सारा समझ आ गया होगा। अगर किसी को किसी चीज़ की समझ नहीं लगी है तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके पूछ सकता है। Binance के ऊपर आप अपना अकाउंट लाजमी रजिस्टर करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस और आने वाले न्यू न्यू एयर ड्रॉप्स और लॉन्च पूल लॉन्च पैड के हवाले से आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और आप यहाँ से अर्निंग कर सकें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।